हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। दोस्तों हम हर शाम को पांच सवाल सॉल्व करते हैं, डे वाइज डिपेंड करता है कि कौन से सब्जेक्ट के होंगे। आज है थर्सडे, तो आज है बारी हमारी इकोनॉमी के क्वेश्चन सॉल्व करने की। दोस्तों पांच सवाल हम सॉल्व करेंगे, आपको ये एग्जाम्स में सबसे ज़्यादा हेल्प करते हैं जैसे UPSC में। ठीक है दोस्तों, बहुत से बच्चे इनको यूज़ करते आए हैं। हमारा एक ऐसा इनिशिएटिव पिछले तीन सालों से चल रहा है और अनगिनत सवाल हमने करा दिए और एग्जाम्स में भी आपने देखे। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे पांच सवालों की। एक तो फेयर एंड रेम्यूनरेटिव प्राइस जो शुगर केन की होती है, then ethanol blending programme पर सवाल है जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को रिवैम्प कर दिया गया है, एंड then एक जो एक डेवलपमेंट अथॉरिटी है जो वेयर हाउस को डेवलप करती है, तो उसके बारे में एक सवाल आपके सामने, and then gold monetisation scheme, इन सब पर बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, सवालों के जरिए सीखना is the best method of learning. Let's just start. Okay दोस्तों, सबसे पहला सवाल आपने बताना है मुझे F R P, fair and remunerative price of sugar cane. दोस्तों ये सवाल जो इससे not exactly ये सवाल एफ आर पी से जुड़े हुए सवाल बहुत बार UPSC पूछ चुका है और जनरली जैसे आपने देखा होगा, अगर आप हमारे जैसे मेंबर भी हैं, अगर मान लीजिए आप पीसीएम किसी कोर्स वगैरह में तो नहीं है, तब भी हमने बहुत बार मेंशन किया है एफ आर पी पढ़ना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों शुगर केन पे एक सेपरेट लेक्चर भी है मैंने डाला हुआ, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, क्योंकि UPSC का फेवरेट एक ही टॉपिक है शुगर केन। दोस्तों एफआरपी शुगर केन की बात करते हैं तो इसके बारे में आपने स्टेटमेंट बतानी है करेक्ट। ठीक है, तो ये साथ साथ सीखते रहेंगे करेक्ट इनकरेक्ट क्या पूछता है UPSC, ओके, या कोई भी एग्जाम। ओके, सबसे पहली बात वो बोलते हैं कि एफआरपी डिसाइड होती है on the basis of recommendation of C A C P. दोस्तों commission for agricultural cost and prices, आपने इसका नाम सुना हुआ है, एग्रीकल्चर के लेक्चर में भी कवर्ड है ये। ठीक है, तो आपने बताना है क्या ये बात सही है कि सीएसीपी रिकमेंड करता है एफआरपी या नहीं। दोस्तों दूसरा ऑप्शन यहाँ पर जो शुगर की प्राइस है, शुगर केन की बात नहीं हो रही, शुगर, ठीक है, थोड़ा ध्यान देने वाले ये शब्द ही हैं जो हमारे दो नंबर दिला सकते हैं या पॉइंट सिक्स सिक्स नेगेटिव हो जाएगा। दोस्तों की शुगर की प्राइस है ये भी एफआरपी के साथ ही अनाउंस होती है। दोस्तों यहाँ पे दो स्टेटमेंट्स आपके सामने, आपने बताना है कौन सी करेक्ट है। यहाँ पर वन टू बोथ करेक्ट है या कोई भी करेक्ट नहीं है। एंड दोस्तों right answer, right answer mark कीजिए, बताइए फटाफट से। यस, राइट आंसर सिर्फ वन करेक्ट है, सीएसीपी रिकमेंड करता है। जो अभी जो शुगर केन कंट्रोल ऑर्डर है दो हज़ार नौ में ही जिसको लागू किया गया, इसके पहले जैसे S M P statutory minimum price कहा जाता था, लेकिन दो हज़ार नौ दस में एफआरपी का नाम दे दिया गया। सीएसीपी रिकमेंड करता है, स्टेट से भी कंसल्ट किया जाता है एंड अकॉर्डिंगली ये इसकी प्राइस शुगर केन की सेपरेटली दी जाती है। शुगर केन की प्राइसेस किस पर डिसाइड करती है ये जो एफआरपी किस पर, कि शुगर केन की कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन क्या है, कितनी लागत लग रही है किसानों की। ठीक है, अगर ऑल्टरनेटिव कोई क्रॉप उगाता किसान, शुगर केन ना उगाता तो कितना पैसा कमा लेता, इन सब चीजों को देखते हुए। Then दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज मैं चाहता हूं फोकस करना, वो है रिकवरी, कि शुगर कितनी रिकवर हो रही है शुगर केन से।
ठीक है, अगर ज़्यादा गन्ने में से रस निकलेगा तो ज़्यादा शुगर रिकवर होगी एंड अगर कम है तो वहाँ पर थोड़ा मिल्स को नुकसान हो सकता है। इसी कारण दस परसेंट के आसपास की ही एवरेज रहती है, साढ़े नौ परसेंट दस परसेंट के आसपास। तो पिछले कुछ सीजन्स का अगर एवरेज देखें इतनी हमारी शुगर रिकवर हो जाती है किसी शुगर केन के वेट के हिसाब से। Then दोस्तों ऑल्टरनेटिव चीज़ें भी हैं, जैसे जो जो जब हम गन्ने में से रस निकाल लेते हैं तो जैसे बहुत सी चीज़ें जैसे मोलासेज, बगास, ठीक है, एंड then और भी जैसे बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको हम आफ्टरवर्ड्स भी यूज़ कर सकते हैं एंड उससे भी पैसे कमाए जा सकते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में ध्यान रखकर ही एफ आर पी डिसाइड किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो अब लेकिन अब जो मिल्स हैं, जो शुगर मिल्स हैं, वो पैसा पे करती हैं किसान को एंड एफ आर पी के हिसाब से पे करती हैं। लेकिन अगर मिल्स इस इस शुगर केन में से रस निकाल कर चीनी बेच रही हैं एंड चीनी का ही अगर दाम नीचे हो गया, ठीक है दोस्तों, अगर तो सप्लाई ऑफ शुगर ही अगर जो बहुत एक्सेसिव हो गई, डिमांड तो कांस्टेंट ही रहेगी, तो इतनी डिमांड ओवरनाइट नहीं बढ़ेगी। Let's say let's say अगर लेकिन गन्ने की प्रोडक्शन बम्पर हो जाए, किसानों को तो फायदा हो गया, लेकिन जो मिल्स हैं जिन्होंने पैसा पे करना है तो मिल कहाँ से पैसा लाएंगी, शुगर की प्राइसेस क्रैश कर जाएंगी अगर बहुत एक्सेसिव अगर सप्लाई हो गई। तो उसी कारण एक जो मिनिमम सेलिंग प्राइस भी सरकार रिसेंटली लेकर आई थी, सरकार ने कहा था कि चीनी के भी एक मिनिमम सेलिंग प्राइस होगा, इससे कम चीनी नहीं बिकेगी, ठीक है, ताकि जो शुगर मिल्स हैं उनको भी अश्योर किया जा सके कि आपको इतनी इनकम तो होगी। ठीक है दोस्तों, तो एक ही इंपॉर्टेंट चीज़ थी, थोड़ी ध्यान रखने वाली है दोस्तों। पहले ये एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट का पार्ट थी, लेकिन उसको भी डिसमेंटल कर दिया गया है। हमने प्रीवियस एक प्री क्योर दोस्तों, प्री क्योर में हम कवर जहां करते हैं करंट अफेयर्स, प्री क्योर में मैंने ई सी ए डिसमेंटलिंग वाला एक्ट के बारे में भी बात की थी, जो अभी जो ऑर्डिनेंस लेकर आया गया था उसके बारे में बात की थी। ओके दोस्तों, अगले सवाल पर चलते हैं। यहाँ पर है Ethanol Blending Programme की बात, ठीक है, थोड़ा शुगर केन से ही जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन। Ethanol Blending Programme पर भी आज सवाल जो हमारे अखबारों में आजकल चीज़ें चल रही हैं, तो मैंने सवाल बना दिया आपके लिए। तो पहला कि बेनिफिट्स, वो पूछ रहे हैं आपको क्या क्या फायदे होंगे अगर हम Ethanol Blending Programme को लागू करते हैं। पहला, पॉल्यूशन रिड्यूस हो जाएगा, फॉरेन एक्सचेंज बचेगा एंड शुगर इंडस्ट्री को फायदा होगा। जो गन्ने के प्राइसेस होते हैं, केन प्राइसेस के जो एरियर्स, मतलब पुराने प्राइसेस जो फार्मर्स के जो पैसा नहीं चुकाया उसको पे करने में मदद मिलेगी शुगर इंडस्ट्री को। तो बताइए कि Ethanol Blending Programme के इसमें से कौन से कौन से फायदे हैं, ठीक है, वन ओनली या टू एंड थ्री है या सिर्फ टू है या सभी करेक्ट है, ये सभी फायदे होने वाले हैं। यूपीएससी आए दिन ऐसे सवाल पूछता है जो फायदे, नुकसान एटसेट्रा ऑप्शन से भी एलिमिनेट करके आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है, थोड़ा सोचना पड़ेगा। ऑलराइट दोस्तों, राइट आंसर मार्क करते हैं यहाँ पे। Right answer is all are correct. दोस्तों Ethanol Blending Programme की अगर बात करें, सरकार ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने और इसको स्केल अप कर दिया है। सरकार ने कहा है कि अगर आप गन्ने से रस निकलता है उससे एथेनॉल बनाते हैं तो उस एथेनॉल को बेच सकते हैं पेट्रोल वाली कंपनीज को, जो कि उसको ब्लेंड कर देंगी पेट्रोल के साथ एथेनॉल को। पहले।
पाँच परसेंट की बात कही गई थी कि पाँच परसेंट ब्लेंडिंग करेंगे, दस तक बढ़ा दिया गया है। तो इसी कारण क्या होगा कि ज़्यादा अब गन्ने वाले जो सप्लायर्स हैं एंड इनफैक्ट जो शुगर केन से जो बनने जो से, जो रस को डाइवर्ट करके अगर कोई एथेनॉल बनाएगा, उससे शुगर ना बनाकर एथेनॉल बनाएगा, तो उन कंपनीज को भी फ़ायदा होगा। एंड गवर्नमेंट ने एथेनॉल की जो इससे जो डिराइव होगी उसकी भी प्राइस एक मिनिमम प्राइस फिक्स की है। एंड then दोस्तों पूरा एक ग्रिड बनाया जा रहा है किस तरह से जो हमारे जो ऑयल एंड मार्केटिंग कंपनीज होती हैं जैसे इंडियन ऑयल एटसेट्रा, इनके डिपो तक पहुंचाया जा सक, जा सके इस पूरे प्रोसेस को, जो एथेनॉल को, एंड उसको ब्लेंड किया जा सके हमारे पेट्रोल डीजल के साथ, ताकि दोस्तों हमारा फॉरेन एक्सचेंज भी कंजर्व रहे। एंड दोस्तों से कहा जाता है कि पॉल्यूशन भी रिड्यूस होता है, इसमें पार्टिकुलेट मैटर कम होते हैं। एंड then उसके बाद जो जो हमारे जो किसानों के जो बकाया अमाउंट पड़ी है एफ आर पी की, उसको भी चुकाया जा सके, क्योंकि इससे इनकम होनी शुरू हो जाएगी शुगर केन की जो मिल्स हैं, शुगर मिल्स पे। ठीक है दोस्तों, थोड़ा ध्यान रखने वाली बात है, ऐसे ऐसे सवाल बन जाएंगे तो गलत नहीं करने हमने। ओके, चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं दोस्तों। जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना आज फिर से ये जो आजकल मतलब नॉट आज एग्जैक्टली न्यूज़ में है, रिवैम्प करने की बात हो रही है। बहुत सारी स्टेट्स हैं वो कह रही हैं कि हम नहीं अब इसका पैसा चुका सकते, सेंटर को बोल रहे हैं कि आपने अगर अपने एंड से स्पॉन्सर करना है तो कर दीजिए, ऐसे आर्टिकल्स आ रहे हैं। तो इसी कारण P M F B Y पे एक सवाल सॉल्व करते हैं। ओके, पहला कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के कॉन्टेक्स्ट में करेक्ट, ठीक है, ये हमेशा देखना है करेक्ट इनकरेक्ट क्या पूछा गया है। पहला ऑप्शन पूछते हैं यहाँ पर कि ये इंश्योर करता है जो जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है कि कॉम्प्रिहेंसिव रिस्क कवर मिलेगा क्रॉप्स को अगेंस्ट किसके कारण, अगेंस्ट कौन सा जो नॉन प्रिवेंटेबल नेचुरल रिस्क हैं। क्या ये बात सही है? एंड कहां से कहां तक, प्री सोइंग से लेके पोस्ट हार्वेस्ट, कि जो फसल उगाने से पहले से लेके फसल उगने के कटने के बाद तक जो भी स्टेजेस हैं सभी में ही रिस्क कवर मिल रहा है। क्या ये बात सही है, गलत? दूसरा, जो भी फार्मर्स हैं वो कौन से कौन से, चाहे शेयर क्रॉपर हो, चाहे उधार जैसे टेनेंट फार्मर मतलब किसी के किराए के उस पर फार्म पर काम करते वाले फार्मर्स हों, जो भी तरह के फार्मर्स हैं वो सभी फार्मर्स यहाँ पर जो इंक्लूडेड हैं, एलिजिबल हैं पूरी इसके कवरेज में। क्या ये बात भी सही है? ठीक है दोस्तों, आपने मुझे बताना है कौन सी कौन सी स्टेटमेंट्स हैं P M F B Y के रिगार्डिंग करेक्ट। एंड दोस्तों आसान सवाल है, अगर आपने P M F B Y पे कवर किया हुआ है, हमने पहले भी कवर किया था इसको, मेंस में सवाल भी आया था और रिलेटिवली आसान हो जाए ना, सवाल आसान हो जाएगा जब आपने पहले सॉल्व किया होगा, तो मेंस में आया था तो आराम से नोट्स में से सॉल्व होता था। ठीक है, तो इसीलिए अटेंटिव और मेहनत करने से कभी भी नहीं घबराना, काम आसान होता रहेगा। ठीक है, राइट आंसर is यहाँ पर दोनों ही करेक्ट है। यहाँ पर दोस्तों P M F B Y के बारे में आप जान सकते हैं कि खरीफ सीजन दो हज़ार सोलह में शुरू किया गया था। इनिशियली जो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर द्वारा इसको जब लागू किया गया तो वहां पर बात की गई थी कि सिर्फ कुछ जैसे कि स्टेट्स में इंप्लीमेंट करेंगे, ग्रेजुअली हर एक सीजन पर पूरी हर बहुत सारी क्रॉप्स को इंक्लूड कर दिया गया। उसके बाद मैंडेटरी कर दिया था कि जो भी अगर कोई लोन लेता है तो उसको मैंडेटरी है ये जो आपको जो ये वाली स्कीम लेनी पड़ेगी, इंश्योरेंस कवर लेना पड़ेगा। लेकिन ग्रेजुअली ये मैंडेटरी वाली चीज़ें हटती जा रही हैं एक हमारे सरकार का एक पोर्टल एग्जिस्ट करता है, नेशनल क्रॉप इंश्योरेंस पोर्टल, जिस पर जो स्कीम को खरीदा बेचा जा सकता है आराम से। बहुत सारी कंपनीज भी के बारे में भी आप जान सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो स्टेट और जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट, बहुत सारे फार्मर्स, सभी यहाँ पर इकट्ठे होकर काम करने की कोशिश करते हैं ताकि किसानों की इनकम को भी डबल किया जा सके। इन केस अगर कभी जैसे ओले पड़ जाते हैं तो फसलें बर्बाद हो जाती हैं, तो इन सब चीज़ों से अगर फसलें अगर ख़राब हो रही हैं, इम्पैक्ट हो रही हैं, एंड तो इन सब चीज़ों से हम इंश्योर कर सकें, किसानों का फायदा हो सके। ओके दोस्तों, तो दोस्तों अब आगे यहाँ पर देखते हैं अगले सवाल की तरफ। ये है about W D R A, warehousing development and regulatory authority. दोस्तों ये फॉर्मुलेट की गई थी। कई बार ऐसा होता है कि आपको लगता है हाँ मुझे इसके बारे में पता है थोड़ा सा, लेकिन वो चीज़ आपको क्वेश्चन में ही नजर आ जाती है, आपको लगता है अरे जो मुझे पता था वो तो क्वेश्चन में पूछ लिया। ठीक है, तो यहाँ पर डब्ल्यू डी आर ए के बारे में आपको दो शब्द बताए गए हैं कि क्या लिखा गया है कि ये फॉर्म की गई थी रेगुलेट करने के लिए एंड इंश्योर करने के लिए कि जो warehousing development and regulation act है उसके प्रोविजंस को इंप्लीमेंट करने के लिए। ठीक है, ताकि क्या हो सके, ताकि वेयर हाउसेज डेवलप हो सकें देश भर में और नेगोशिएबल और जो हमारी वेयर हाउस रिसीट्स होती हैं उसके बारे में बात हो सके एंड ओवरऑल वेयर हाउस का बिजनेस देश में फले फूले और किसानों की मदद हो। तो दोस्तों इसी कॉन्टेक्स्ट में आपसे पूछा गया है कि जो डब्ल्यू डी आर ए है ये किसकी छत्र छाया में काम करती है, कौन सी मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट। ठीक है, ये यूपीएससी के थोड़े से स्पेसिफिक तरह के सवाल होते हैं, आए दिन पूछते हैं ये, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हर दो साल में एक बार सवाल पूछते हैं, ऐसे एजेंसी का नाम लिख के, अथॉरिटी का नाम लिख के आपको पूछते हैं कि किसके अंडर ये काम करती हैं। ठीक है दोस्तों, तो पहली बात ऑप्शन है डब्ल्यू डी आर ए काम करता है department of food and public distribution जो कि कंज्यूमर अफेयर्स में आती है। Then जो डिपार्टमेंट है इंडस्ट्री पॉलिसी प्रमोशन का ministry of commerce and industry में है, या department of agricultural cooperation farmers welfare जो कि ministry of agriculture and farmers welfare में है, या इनमें से कोई भी नहीं। ठीक है दोस्तों, सोच समझ के मार्क करने वाला एंड बहुत ही क्लोज रहती हैं ऑप्शंस, इसी कारण गलती होने का स्कोप बढ़ जाता है। इसी कारण इसी कारण अगर आप इसके बारे में जानते हैं तो ही तुक्का लगाइए, नहीं जानते हैं तो रहने दीजिए। ठीक है, माइनस पॉइंट सिक्स सिक्स कराने का कोई फायदा नहीं यहाँ पर। Okay, and right answer is की फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन। ठीक है, क्योंकि बहुत सी जो मिनिस्ट्री सही हो सकती है, आपको लग सकता है कि एग्री की बात होगी ना, एग्री होगा, या फिर लगेगा नहीं तो इंडस्ट्रियल टाइप कुछ बात लग रही है कि, या फिर आपको लग सकता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर की कोई मिनिस्ट्री ना हो। ठीक है, तो इसलिए गलती होने का स्कोप बढ़ जाता है, सोच समझ के ही मार्क की जो कीजिए ऐसे ऑप्शंस को। एंड अकॉर्डिंगली यहाँ पर जो नॉन जो हमारी जो नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसीट्स होती हैं वो यही होता है जब किसान जाकर अपने जो अगर फसल को वेयर हाउस में रख दे, क्योंकि उसको अभी नहीं बेचनी, उसको लग रहा है अभी सही दाम नहीं मिल रहा फसल का, तो वेयर हाउस में जाकर रख दे। ठीक है, वेयर हाउस में रख दिया, वहां पे मान लीजिए उसने हजार किलो अपनी फसल वहां जमा करा दी एंड हजार किलो जमा हो जाएगी जो, तो वेयर हाउस की जो रिसीट पर्ची मिलेगी रिसीट पर, उसके बदले जाकर वो लोन ले सकता है, जाके बैंक में वो एन डब्ल्यू आर जाके जमा कराएगा, वो पर्ची जमा कराएगा किसान, बोलेगा हजार किलो मेरे पास ये वीट है, राइस है, जो भी है, इसके बदले आप मुझे इतना इतना लोन दे दीजिए क्योंकि इतनी कीमत की तो ये बिक जाएगी। ठीक है, तो ये एन डब्ल्यू आर को भी प्रमोट करने की बात हो रही है ताकि किसानों को डिस्ट्रेस सेलिंग ना करनी पड़े, अपने जाके अगर फसल के अगर सही दाम नहीं मिल रहा तो फसल को वेयर हाउस में रखें, तो उसी के लिए जरूरी है कि वेयर हाउस डेवलप किए जाएं, उसी के लिए ही डब्ल्यू डी आर ए का भी गठन किया गया था। ठीक है दोस्तों, ओके, चलिए अब अगले आखिरी सवाल पर चलते हैं। यहाँ पर ये है अबाउट Gold Monetisation Scheme. कहाँ सुनिए दोस्तों, आज ही सुनिए। कहाँ सुनिए, आपने सुनी है प्री क्योर में। दोस्तों मैंने प्री क्योर में एक्सटेंसिवली कवर की है आज Gold Monetisation Scheme. ये न्यूज़ में अगेन क्यों आ रही है, क्योंकि दोस्तों हमारे देश में इंपोर्ट बिल फिर से बढ़ना शुरू हो गया है। जो अभी हमारा देश थोड़ा सरप्लस हो गया था कि हम एक्सपोर्ट ज़्यादा इंपोर्ट कम, क्योंकि इंपोर्ट कम इसलिए था क्योंकि हम हम कंज्यूम ही नहीं कर रहे थे, ठीक है। लेकिन अभी वापस कंजम्पशन स्टार्ट हो गई है, तो गोल्ड हमने फिर से बाहर से मंगवाना शुरू कर दिया है, ठीक है। तो इसीलिए Gold Monetisation Scheme की बात भी हो रही है। उसके कॉन्टेक्स्ट में आपको जो कुछ बातें कहने के लिए पूछी यहाँ पर, ठीक है, कि कंसिडर कीजिए। Then कि it does not have the option for the depositors of gold to earn interest, ठीक है, कि इंटरेस्ट नहीं मिलेगा अगर आप अगर जो Gold Monetisation Scheme में जाकर आप उसकी गोल्ड को मोनेटाइज करवा लेते हैं तो आपको इंटरेस्ट नहीं मिलता इसमें। दूसरी बात, आर बी आई ने मैंडेटरी किया है जो एस सी बीज होते हैं हमारे शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स की ये स्कीम ऑफर करनी आपके लिए मैंडेटरी कंपलसरी है, ठीक है दोस्तों। बताइए इसमें से कौन सी कौन सी स्टेटमेंट्स हैं करेक्ट, ठीक है। तो ऑन the spot ही यहाँ पे करेक्ट इनकरेक्ट मैंने सोचा पूछूंगा आपसे, करेक्ट ही बता दीजिए, ठीक है। कौन सी कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, one two both are correct और नन is correct, ठीक है दोस्तों, कि सिर्फ एक करेक्ट है, दो करेक्ट है, या दोनों ही, या कोई भी करेक्ट नहीं है। सोच समझ के मार्क कीजिएगा, आज ही मैंने पढ़ाया है तो ये गलती नहीं होनी चाहिए। एंड दोस्तों राइट आंसर is यहाँ पर कोई भी करेक्ट नहीं है दोस्तों, क्योंकि जो हमारी जो ये जो स्कीम है Gold Monetisation Scheme, ये इंटरेस्ट भी अर्न करवाती है, लेकिन इसके पैरेलली एक और जो हमारी सोवरन गोल्ड बॉन्ड स्कीम चलती है, मैंने आपको बताया था सोवरन गोल्ड बॉन्ड स्कीम पे थोड़ा ज्यादा इंटरेस्ट मिलता है, लेकिन उस पर टैक्स लग जाता है। टैक्स लग जाने से थोड़ी रिटर्न्स कम हो जाती हैं। जो हमारी Gold Monetisation Scheme है अगर अंत तक रखेंगे तो हमारी टैक्स फ्री है, एंड टैक्स फ्री होने से आपको क्या होगा कि आपका ओवरऑल जो पोस्ट टैक्स रिटर्न बढ़ सकता है। Then उसके बाद आर बी आई ने मैंडेटरी नहीं किया है, आर बी आई ने कहा सिर्फ शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स ही बेच सकते हैं स्कीम को, गोल्ड मोनेटाइजेशन को, ठीक है। इसके फायदे इसके नुकसान सब डिस्कस किए हैं दोस्तों हमने आज ही के प्री क्योर में। मैं यहाँ पर अंत में जो लगा भी दूंगा यहाँ पर लिंक, ठीक है, देख सकते हैं आप। तो ये सभी चीज़ें ज़रूरी हैं। आर बी आई ने मैंडेटरी नहीं किया, आर बी आई ने कहा सिर्फ बेचेंगे एस सी बीज, लेकिन मैंडेटरी नहीं है, ठीक है, कोई ऐसे कंपलसरी नहीं है आपने बेचना है, ऑलराइट, ठीक है। तो ये बात ध्यान देने वाली थी। यही आज के सवाल भी थे दोस्तों। अनाउंसमेंट में सबसे ही ज़्यादा बड़ी बात क्या आ रही है कि हम तीन साल के हो गए हैं, तीन साल से हम बहुत मेहनत कर रहे हैं, बच्चे हमारे साथ मेहनत कर रहे हैं, बहुत ही एक्साइटिंग एक ये जर्नी रही है। इसको थोड़ा और एक्साइटिंग करने वाले हैं क्योंकि जो हमारे पूरा का पूरा जो स्लीपी हमने जो जो पूरा बनाया था, एक सिंपल सा आइडिया था, आइडिया था अफोर्डेबिलिटी, कि घर घर तक हमारा कंटेंट पहुंचना चाहिए, क्योंकि एजुकेशन एक ऐसी चीज़ है कि आप आज के ज़माने में किसी को एजुकेशन से वंचित नहीं रख सकते, ठीक है दोस्तों। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो that's not humane, ये ह्यूमन जो ह्यूमनली एक अच्छी एग्जिस्टेंस का पार्ट नहीं है कि आप एजुकेशन ही बहुत कॉस्टली कर रहे हैं, तो ठीक है। इसीलिए हमने जो टॉप क्वालिटी एजुकेशन अपने चैनल पर लोगों को फ्री देनी शुरू करी, उसके बाद घर घर से रैंक आने शुरू हुए दोस्तों, गली मोहल्लों से सबसे ज़्यादा जो हमारे जो प्रोग्राम्स का फ़ायदा उठाया, जो हमें हमें ऐसा लगता है हमारे रैंकर्स में से लगता है वो लड़कियां थी, क्योंकि लड़कियां जो दिल्ली जाकर नहीं पढ़ पा रही हैं, इतने जो पैसे नहीं खर्च कर पा रहे, और इनफैक्ट हमारे देश में दोस्तों अभी भी जैसे जितना भी हमारा देश प्रोग्रेस कर गया, बहुत अफोर्डेबिलिटी का इशू है अभी एग्जिस्ट करता है, बहुत अफोर्डेबिलिटी अभी नहीं है।
ठीक है दोस्तों, तो इसलिए हम और उसको अफोर्डेबल बनाने जा रहे हैं। सब्सक्रिप्शन प्लान लॉन्च हो जाएगा हमारा इस वीकेंड पर, आप उसका पार्ट बन सकते हैं। वीडियोस आपको मिल जाएंगे जो जो डिटेल में बताएंगे कि क्या है इस प्लान में। ठीक है दोस्तों, दो हज़ार इक्कीस के कोर्सेज में हमारी वेबसाइट पर लॉन्च किया जाएगा और हमारे यूट्यूब चैनल पर लॉन्च किया जाएगा। तो आप प्लीज़ साथ में रहिए, बने रहिए। और अगर आपको लगता है कि आपको इससे फ़ायदा हो रहा है तो आप प्लीज़ डेफिनेटली पार्ट बनिए उसका, आपको डिटेल मिल जाएंगे आने वाले वीडियोस में। एंड दोस्तों अगर आपको पीडीएफ चाहिए हमारी वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। हमने पूरी वेबसाइट रिवैम्प कर दी, आप देखिए आपदा में हमने अवसर ढूंढा, हमारी वेबसाइट उड़ा दी गई, क्रैश हो गई, जो भी हुआ I have no idea. तो लेकिन हमने पूरी वेबसाइट बदली, हमने लगातार छः दिन बिना सोए बिना जागे नहीं बिना जागे नहीं सॉरी बिना सोए काम किया। तो उसके बाद अब वेबसाइट काफ़ी बढ़िया वेबसाइट बनकर आई है, तो आप देखिए उसको एक बार, ठीक है। एंड Telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं हमारा, Sleepy Classes सर्च कीजिएगा मिल जाएगा। अगर कोई आपका कोई किसी वीडियो का वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं आता तो हम यहाँ पर पोस्ट कर देते हैं ताकि बच्चों तक कंटेंट पहुंच जाए, ठीक है। तो बस दोस्तों यही पांच सवाल धीरे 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 करके पूरा का पूरा हमने जो अपने कंटेंट से अपने आप को भरपूर कर लेना है ताकि एग्जाम में जाके कम से कम ऐसी चीज़ें हों जो हमें ना आती हों, ठीक है दोस्तों। मेहनत करेंगे, मेहनत करके ही फ़ायदा है और बिना मेहनत किए हम भगवान से बोलेंगे भी नहीं भगवान हमें रिजल्ट क्यों नहीं दिया। मेहनत करने के बाद चाहे हम पूछ सकते हैं, तो let's just earn it, ठीक है। अर्न करते हैं वो भगवान से सवाल करने का कि मान लीजिए कि नहीं ज़रूरी ना कि हर बार सक्सेस मिले, तो इसीलिए हम कम से कम मेहनत कर तो पूरी अपनी रखें, उसके बाद पूछेंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए मिलेंगे अपने अगले लेक्चर्स में बहुत ही जल्द। Bye bye, take care.